क्लस्टर बॉम को अब तक का सबसे खतरनाक वैपन माना जाता है इसके पीशे का रीजन यह है कि यह सालों तक फटता ही रहता है क्योंकि क्लस्टर बॉम में 88 छोटे छोटे बॉम होते हैं जिसे एक साथ कई दुमाखे करने में प्रियोग में लाया जाता है लेकिन इसमें भी एक दिक्कत है जब भी ये जमीन पर होते हैं तो नमी के कारण ये डियक्टिवेट हो जाते हैं और उसके कई महीनों के बाद ये फिरसे अक्टिवेट हो जाते हैं और बाद में किसी के कॉंटेक्ट में आकर ये बॉम्ब लैंड माइन की तरह फट जाते हैं ये contact time सालों तक कभी हो सकता है 1955 से लेकर 1975 तक चले वियतनाम युद में अमेरिका ने बारी मात्रा में कलेस्टर बॉब का यूज किया था इसी ये वार के 50 सालों बाद भी ये बॉब एक्टिवेट होते रहे इसके कारण कई लोग बेबजा ही मर गए